हाई गाईज, हाई किशान भाईयों, नमस्कार मैं हूँ एमराज और आप देख रहे हैं यूथ नेट सर्फ करिये यूट्यूब चैनल, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगो प्रैक्टेकली बताने वाला हूँ कि इस्टिमरिच और बायो निनानवे का कैसे पड़ियोग क करूँगा बाचित करूँगा और इन से पढशालना कि आक Annual के आप इस पासल में इसका चिंदी अपूह कर रहा है यह जीरू मतलब डे को हम लोग गुजरत में जीरू बोलने अरंगे जीरा बोलते जो सबसरी corner इस्तिमाल कि जाते हैं यह कितने का प्लॉट है यह बारा विखेगा बारा विखे के प्लॉट में यह जीरू लगा हुआ है चलिए आप गुजराती में किशान भायों को बताइए कि इसका रिजल्ट आप लोग कैसा मिल रहा है इसका रिजल्ट बहुत अचा लग रहा है यह कौन सा पोड़क्ट है बायोफिट बायोफिट का और्गेनिक पोड़क्ट है यह पहली पहली दफा यूज कर रहा है यह रिजल्ट से 100% संतुष्ट है क्या आप बाकई में अपने दिल से जूट नहीं बोलिएगा रियल से आप संतुष्ट है और इसका पोड़क्ट का कहा कहा पे आपने इस्तेम कौन-कौन सब फसल पे इसका इस्तेमाल करके आप संतुष्ट हुए है यह धाना पे मर्शी पे जीरे पे और सब जगह पे इसका इस्तेमाल होता है मतलब सारे जगह पे आप इसी पोड़क्ट बायोफिट का ही और्गेनिक पोड़क्ट यूज करते हैं बिल्कुल आप आपके काम करते हैं सारे काम करते मालिक- साब का नाम क्या है मुझी भाई है गुजरात राज़कोर्ड के जो ए एसई ऑफिसर भी पूलिस डिपार्टमेंट में रह चुके हैं इनके पास लगबक सो भगहा का खेती है और इन्होंने बायोफिट और्गेनिक पोड़क्ट के कैसे मिश्रन करके प्रैक्टिकली कैसे यूज करते हैं हम लोग देखते हैं तो डालिए पानी डालिए इसमें तो इसमें पानी डालिए आदा पानी डाल दीजे पुरा कितने के लिटर का टैंक है ये सोला लिटर ओके ये सोला लिटर का टैंक है दोस्तों लगभग जो भी किशान भाई खेदी में के यूज करते हैं जो पंप का लगभग 15-16 लिटर होते हैं ये इस्टिम्रिज को 2 ml पर 3 लिटर के हिसाब से और बायो 99 को तीन लिटर में 1 ml मतलब 15 लिटर में 5 ml का इस्तिमाल करने की जरूत है मैं जो अभी आपको बताने वाला हूं आधे भर के छोड़ दीजिए बस चलिए आईए देखते हैं इसका नापते किसे यह है क्या यह है ओके जो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह 30 ml का इस्टिम्रिज के साथ ही रहता है हम इसको क्या करेंगे पूरे-पूरी यह आप देख सकते हैं पूरा इसको भर देते हैं तो 30 ml होता है 30 ml एक डब्बे में यूज करना है इसके साथ डाल दिए और क्या करेंगे बायो 99 को मात्र 5 ml इस्तिमाल करेंगे क्योंकि यह इस्टिकर बेस है और इसको ज्यादा मिश्ण करने की कोई ज़रूरत नहीं होती यह इसलिए इस्तिमाल किया जाता है ताकि पौधे के साथ जाकर के चिपक जाए जिससे पौधे का परभाव पौधे पर इस्टिम्रिज का लंबे समय तक बरकरार रहे तो इसलि डालिए डालते जाए बढ़ दीजिए तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे 30 ml इस्टिम्रिज को हमने दिया और बायो 99 को 5 ml दिया अब आपको दिखाऊंगा कि इस्प्रे कैसे किया जाता है में दोस्तों आप देख सकते हैं कि दो किशळ भाई एक सथ पर कर रहे हैं कितना मस्ड दिख रहा है लगप हंद्रा से वीका का यह है जो कि आप देख सकते हैं अ घजब का लोकेशन आपको दिखाय दे रहा है यह जिरू के पळधे पर इस्तिमाल कर रहा है और यह दोनों क मिल करके जीरू के उत्पादन पड़ ये इस्टिमरीच और बायो 99 का इस्प्रे कर रहा है गजब का लोकेशन दिख रहा है और इसी तरह आप भी अगर करेंगे तो आपको भी उत्पादन मिलेगा और दोस्तों बाकी लंबा हो जाएगा वीडियो तो मैं कहूंगा कि चैनल से पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के वीडियो लगातार मिल सके और वीडियो देखने में अच्छा लगे तो लाइक करके अपने दोस्तों के बीच सेयर कर दे दे जीरू का फसल है जो कि असपस ट्रूप से दिख सकता है और थो नजदिक में दिखाई है ना बिल्कुल जीरू का तो इसी तरह के वीडियो आपको लगातार चाहिए तो लाइक करके अपने दोस्तों के भी सेयर किजिए और सब्सक्राइब कर लिजे चैनल पर पहली बार फ कर दाथ करदा है